हेलो दोस्तों, नमस्ते। अगर आप भी कर रहे हो Rpsc eo R O exam की तैयारी तो ये वीडियो आपके लिए अति महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में जो आपका PART-B का सिलेबस है उसको कंप्लीट थ्योरी और MCQ के माध्यम से आसान और सरल भाषा में यहाँ पर करने वाले हैं, वो भी एकदम निःशुल्क दोस्तों। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और प्रत्येक क्लास की आपको पीडीएफ मिलेगी, उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा या टेलीग्राम में जाकर आप सर्च भी कर सकते हो Study With Mk Chaudhary। और नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, क्योंकि रोजाना आपको यहाँ पर क्लासें मिलेगी। और मैं कह सकता हूँ दोस्तों, अगर आप डेली यहाँ पर संपूर्ण क्लासें यहाँ पर देखोगे तो परीक्षा के अंदर एक भी प्रश्न गलत होने की संभावना नहीं रहेगी, क्योंकि उस तरीके से हमने सारे शॉर्ट नोट्स यहाँ पर तैयार किए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं दोस्तों। आपको पता है जो आपका सिलेबस जारी हुआ था उसमें नौ धाराएं, नौ अध्याय यहाँ पर दिए गए हैं, लेकिन जो पूरा नगरपालिका अधिनियम है वो सत्रह अध्याय के अंदर बटा हुआ है। तो अपने को केवल नौ ही पढ़ना है और उनसे संबंधित जो धाराएं हैं उनका अध्ययन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसमें जो एक नंबर अध्याय है उसमें प्रारंभिक है, उसमें एक से दो धारा है, उसमें केवल आपको यही बता रखा है कि सत्रह अध्याय है और आपके तीन सौ चौवालीस धाराएं हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन यहाँ से जो है अपना सिलेबस शुरू होगा, दो नंबर अध्याय तीन, चार, पाँच, सात, ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह, यही पढ़ना है। तो आज अपन यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों नगर पालिकाओं का गठन और शासन, यानी धारा तीन से पचास, अध्याय नंबर दो, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं दोस्तों अध्याय नंबर दो, धारा तीन से पचास, नगर पालिका का गठन और शासन, इससे संबंधित है, यह आपको ध्यान रखना है। अब इसके अंतर्गत जो धारा तीन है उसका जिक्र करेंगे। धारा तीन में क्या दे रखा दोस्तों, नगर पालिकाओं का परिसीमन। परिसीमन का अर्थ यह होता है दोस्तों कि नगर पालिका का क्षेत्र कहाँ तक होता है, कहाँ तक नगर पालिका को गठित किया जा सकता है, क्या क्या उसके प्रावधान है, ठीक है ना। बस ये तीन धारा आपको याद रखना है, तीन नंबर धारा, ठीक है। अब इसमें देख लेते हैं दोस्तों, राजस्थान सरकार राजपत्र में अधिसूचना जारी कर निम्न परिस्थितियों में परिसीमन कर सकती है। यानी जो राज्य सरकार है वो एक सूचना जारी करेगी, गजट नोटिफिकेशन जारी करेगी और उसके बाद कुछ परिस्थितियां बताएगी, उसके बाद वो जो है परिसीमन यहाँ पर कर सकती है। तो इसके अंदर दोस्तों कौन-कौन सी परिस्थितियां रहने वाली है वो आप देख लीजिएगा। कोई भी स्थानीय क्षेत्र जो किसी भी नगर पालिका की सीमा में शामिल नहीं है उसको नगर पालिका घोषित कर सकती है। यानी कहने का मतलब कोई भी क्षेत्र है और अभी वर्तमान के अंदर किसी भी नगर पालिका में शामिल नहीं है तो राज्य सरकार के पास ये पावर है कि उसको वो नगर पालिका में शामिल कर सकती है। समझ में आ गई बात। उसको नगर पालिका में शामिल कर सकती है या किसी भी स्थानीय क्षेत्र को किसी नगर पालिका से हटा भी सकती है। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि ऑलरेडी अगर कोई क्षेत्र जुड़ा हुआ है तो उसको वो उस नगर पालिका क्षेत्र से हटा भी सकती है, ठीक है। जोड़ भी सकती है किसी को नहीं जुड़ा हुआ है तो, और हटा भी सकती है, ठीक है। ये दोनों चीजें आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों यहाँ पर और क्या बता रखा है कि और नगर पालिका की सीमाओं में कोई भी परिवर्तन कर सकती है। यानी दोस्तों नगर पालिका की जो सीमा है उसमें परिवर्तन करने का अधिकार भी राज्य सरकार को दिया गया है यहाँ पर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर दे रखा दोस्तों, कोई भी स्थानीय क्षेत्र नगर पालिका घोषित किया जाए या उसमें शामिल किया जाए तब उसके अंतर्गत आने वाले मामले, मामलों में उस क्षेत्र या उसके अतिरिक्त क्षेत्र के लिए सदस्यों का निर्वाचन छह महीने के भीतर कराया जाना अनिवार्य है। अब मैं समझा देता हूँ दोस्तों इसके बारे में, यहाँ पर क्या कर रखा है इन्होंने कि कोई भी अगर नगरपालिका क्षेत्र है या किसी के अंतर्गत वो शामिल किया जाता है और उसका जो सदस्य है उसको चुना जाता है या उसका नियुक्त किया जाता है, तो उसके लिए उसको क्या करना होगा, निर्वाचन करना होगा। यानी छह महीने के अंदर अंदर उसका निर्वाचन किया जाना जरूरी है दोस्तों अतिरिक्त क्षेत्र के लिए। यानी मान लो कि ये पूरा नगरपालिका क्षेत्र है और इसका अतिरिक्त क्षेत्र यहाँ पर है, तो अब इसके लिए तो भाई वापस से जो है निर्वाचन करवाना होगा, तभी तो यहाँ पर जो है पूरा इसके अंदर इंक्लूड होगा सारे सदस्य। तो उसका जो बता रखा है कि छह महीने के अंदर अंदर इसका निर्वाचन करना अनिवार्य है। आपको पता है कोई भी एमएलए अगर जो है दोस्तों मंत्री या कुछ भी बनता है, चाहे सीएम बनता है, तो उसको जो है छह महीने के अंदर अंदर जो है क्या सदस्यता लेना जरूरी है, यानी चुनाव जीतना उसको अनिवार्य है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देख सकते हो किसी भी स्थानीय क्षेत्र को नगरपालिका से हटाया जाए तब उसके अंतर्गत आने वाले किसी मामलों में उन सदस्यों को राज्य सरकार की राय में नगर पालिका के हटाए गए क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं तो उनको हटाया जाएगा। कहने का मतलब दोस्तों कोई भी नगर पालिका क्षेत्र है और उसका एक छोटा सा क्षेत्र है उसको हटा दिया जाए और उसके अंदर दोस्तों कोई प्रतिनिधित्व कर रहा है तो उसको भी वहां पर हटाया जाएगा। कहने का मतलब वो बना नहीं रहेगा वहां तक, ठीक है ना, क्योंकि वो नगर पालिका ही खत्म हो गया वो क्षेत्र, तो फिर उसको रख के क्या करेंगे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखिए दोस्तों, किसी भी नगर पालिका की सीमाओं को एक नगर पालिका या अन्य नगर पालिका में शामिल करने या नगर पालिका को दो से अधिक नगर पालिकाओं में विभाजित या बदलाव किया जाए तब क्या करना होगा? तब दोस्तों उसके अधीन आने वाले किसी भी मामले में ऐसी नगर पालिका की जिस जिसमें कोई अन्य नगर पालिका सम्मिलित की गई है, इस अधिनियम के द्वारा उसकी अवधि समाप्त होने तक ऐसी नगर पालिका का अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सदस्य उस नगर पालिका के जिस ऐसे नगर पालिका में सम्मिलित की गई है उसके सदस्य समझे जाएंगे। यानी कहने का मतलब दोस्तों यह है कि कोई भी नगर पालिका या दो नगर पालिका विभाजित करते हैं, यानी उनमें कुछ बदलाव किए जाते हैं, तो जिनमें बदलाव किए जाएंगे या दूसरे में जोड़े जाएंगे उनके सदस्य वहां पर कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है ना, उनके फिर उनको सदस्य समझे जाएंगे। भाई एग्जाम्पल के तौर पर ये दो नगर पालिका है, अगर इसमें कुछ बदलाव होता है तो इनके सदस्यों को यहाँ कन्वर्ट कर दिया जाएगा, तब तक इनको यहाँ पर इनके सदस्य समझे जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, कोई भी स्थानीय क्षेत्र कोई नगर पालिका नहीं रहे तब राज्य सरकार इस अधिनियम या अन्य विधि द्वारा उपयुक्त सभी मामलों में नगर पालिका को विघटित कर दिया जाएगा। इसका मतलब यह है दोस्तों कि जो है यहाँ पर नगर पालिका को विघटित कर दिया जाएगा। समझ में आ गई बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका स्पष्टीकरण भी है दोस्तों, जो आपका अधिनियम है उससे हमने ये शॉर्ट नोट्स तैयार किए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो, उपयुक्त सभी परिस्थितियों में सीमा ज्ञान कलेक्टर या उसके द्वारा नियत अधिकारी द्वारा ही किया जाएगा। यानी किसी भी नगर पालिका को सीमा ज्ञान करना है कि भाई यहाँ तक इसका क्षेत्र है, इतने किलोमीटर तक है, ये क्षेत्र इसमें आता है, ये तालाब या ये भूमि कोई भी है, तो वो कलेक्टर के द्वारा ही जो भी अधिकारी नियुक्त किया जाएगा, क्योंकि राजस्व अधिकारी जो होता है वो कलेक्टर ही होता है दोस्तों डिस्ट्रिक्ट के अंदर सबसे मेन, ठीक है ना। चलिए कोई स्थानीय क्षेत्र नगर पालिका ना रहे तब उसमें स्थापित नगर पालिकाओं का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा और नगर पालिका निधि का अतिशय संपत्ति राज्य सरकार में सम्मिलित हो जाएगी। कहने का मतलब भाई कोई नगर पालिका है और उसमें लाखों करोड़ों की धन संपत्ति है या कोई भी उसके उपकरण है, कुछ भी है, वो सभी राज्य सरकार में शामिल हो जाएँगे। कहने का मतलब अब नगर पालिका ही नहीं रहेगी तो फिर उसका कोई महत्व नहीं रहेगा और राज्य सरकार अपने आप वापस ले लेगी वो सारी चीज़ें, सारी धन संपत्ति जो भी है, ठीक है। जब किसी स्थानीय क्षेत्र को किसी नगर पालिका क्षेत्र से हटा दिया जाए और दूसरी नगर पालिका में शामिल कर लिया जाए, तब पहले नगर पालिका में निहित नगर पालिका निधि और उसकी संपत्ति का भाग राज्य सरकार दोनों नगर पालिकाओं से विचार विमर्श के बाद राजपत्र में अधिसूचना जारी करेगी, जिसके बाद किसी एक नगर पालिका में शामिल हो जाएगा और उसका ही दायित्व हो जाएगा। यानी कहने का मतलब दोस्तों, किसी स्थानीय क्षेत्र को किसी नगर पालिका क्षेत्र से हटा दिया जाता है और दूसरी में शामिल कर लिया जाता है, तो जो पहली नगर पालिका है उसका जो धन या कुछ भी है वो दूसरी के पास रहेगा या राज्य सरकार के पास रहेगा, ये दोनों डिसाइड करेंगे दोस्तों, ठीक है ना। तो ये मामला जो है सरकार आसानी से इसको सुलझा सकती है, फिर उसके बाद में उसका ही उसको दायित्व दे दिया जाएगा जिसमें वो नगर पालिका शामिल होगी। समझ में आ गई? अभी भी दोस्तों आपकी जो धारा नंबर तीन है वही चल रही है। अगर आप अधिनियम में देखोगे तो बहुत बढ़िया आपको लगेगी, आप पढ़ नहीं पाओगे, लेकिन हमने इसको बहुत छोटा यहाँ पर किया है दोस्तों, बहुत अच्छे तरीके से आसान भाषा में, ठीक है ना। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों और लाइक जरूर करो वीडियो को, ठीक है। कोई भी आवास गृह, भंडार गृह, उद्योग या कारोबार का स्थान दो या दो से अधिक नजदीकी नगर पालिकाओं की सीमाओं के भीतर स्थित हो, उस स्थिति में राज्य सरकार इस अधिनियम में कहीं भी आंतरिक किसी बात के होते हुए भी राजपत्र में अधिसूचना जारी कर ऐसे नगर पालिका क्षेत्र घोषित करेगी जिसके अंतर्गत ये सभी शामिल किए हुए समझे जाएँगे। कहने का मतलब दोस्तों, कोई भी गृह निर्माण का कार्य या भंडार गृह या उद्योग कारोबार कोई भी दो या दो से अधिक नजदीकी नगर पालिका क्षेत्र के भीतर है तो उस स्थिति में राज्य सरकार ये अधिनियम और ये सूचना राजपत्र में जारी करने का उनको अधिकार रहेगा, ठीक है। चलिए, जब किसी भी स्थानीय क्षेत्र को किसी नगर पालिका में शामिल कर लिया जाए तब उसमें बनाए गए समस्त नियम, ध्यान से पढ़ना दोस्तों, नियम, विधियाँ जारी किए जो भी आदेश और अधिसूचना एवं नोटिस, उसकी शक्तियाँ उस क्षेत्र को इसी प्रकार से सम्मिलित किए जाने के समय यदि संपूर्ण नगर पालिका में परिवर्तित क्षेत्र पर इस प्रकार सम्मिलित किए जाने की तारीख से जब तक कि राज्य सरकार इन्हें निर्देश लागू नहीं किए जाए। यानी कहने का मतलब है कोई भी क्षेत्र है और उसमें कोई भी आदेश वगैरह या कोई भी जो नोटिस है, कोई भी शक्तियां हैं वो जारी की गई थी, तो वो राज्य सरकार के अंडर में रहेगा। राज्य सरकार जब तक कहेगी तब तक उसके पास रहेगा, चाहे वो हट जाए या वो जुड़ जाए, ठीक है ना। तो राज्य सरकार का आदेश इसमें सर्वमान्य माना जाएगा दोस्तों, कोई भी सीमा परिवर्तन होता है तो, ठीक है। कहने का मतलब यही है पूरे एक्ट का, ठीक है। इसका जब किसी एक गाँव में शामिल कोई किसी क्षेत्र नगर पालिका के रूप में बनाया जाए, जब कोई क्षेत्र किसी गाँव से हटाया जाए, ध्यान से पढ़ना, मान लो ये गाँव है, इसको मान लो कि नगर पालिका बना दिया, उसके अंतर्गत जोड़ दिया नगर पालिका में, और ये गाँव है इसको नगर पालिका से हटा दिया, दोनों ही बातों में यहाँ पर बता रखा है। और किसी नगर पालिका में शामिल किया जाए तो उस तारीख से निम्न जो नियम है ये लागू हो जाएँगे। अब नियम कौन कौन से वो देख लो।
वह जो क्षेत्र है वो गाँव नहीं रहेगा फिर। अगर भाई नगर पालिका में शामिल हो गए तो वो नगर पालिका क्षेत्र में आएगा, गाँव कैसे रहेगा? और अगर दोस्तों वो नगर पालिका क्षेत्र में था और उसको हटा दिया तो वो गाँव हो जाएगा, ठीक है। क्षेत्र की पंचायत कार्य करना बंद कर देगी और उसमें नगर पालिका अपने अधिकार का प्रयोग करेगी। यानी दोस्तों वहाँ पर जो है ग्राम पंचायत का कोई भी अस्तित्व नहीं रहेगा, वो समाप्त हो जाएगी उसी दिन से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आगे देखो, जब तक चुनाव ना हो तब तक गाँव के ऐसे क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करने वाले सरपंच, उपसरपंच, वार्ड पंच, नगर पालिका का जिसमें गाँव का ऐसा क्षेत्र शामिल किया गया उस नगर पालिका के अतिरिक्त सदस्य समझे जाएँगे। अब भाई बात यह हो गई कि मान लो तीन साल हुए, चुनाव हुए, दो साल बच गए, ठीक है ना, किसी भी ग्राम पंचायत को, और उसको दोस्तों क्या कर दिया, नगर पालिका में शामिल कर दिया भाई ग्राम पंचायत को। अब वहाँ पर जो सरपंच है, वार्ड पंच है, जो भी उप सरपंच है, वो क्या करेंगे? तो दोस्तों उनको क्या करेंगे, उस नगर पालिका के सदस्य समझ लेंगे तब तक, जब तक कोई दोबारा वहाँ पर चुनाव नहीं हो जाता उस क्षेत्र का, तो तब तक उनको वो समझ लेंगे, ठीक है। तो कहने का मतलब उनको एकदम से यहाँ पर हटाया नहीं जाएगा, ठीक है। चलिए, ऐसा क्षेत्र राजस्थान पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के अधीन बनाए गए सभी नियमों पर सूचनाओं आदेशों के अध्याधीन नहीं रहेगा। यानी कहने का मतलब दोस्तों उन्नीस सौ चौरानवे का जो नियम है वो वहाँ पर लागू नहीं होगा, क्योंकि फिर जो है पंचायती राज हट जाएगा उसके अंतर्गत और नगरीय शासन लागू हो जाएगा, तो इसलिए वो हट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों कंप्लीट मैंने जो है आपको ये धारा यहाँ पर करवा दी है लगभग लगभग, ठीक है ना। अब आगे की जो धाराएं हैं वो करने वाले हैं। आशा करता हूँ आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। पहली क्लास थी दोस्तों, और इसके एमसीक्यूज भी मैं करवाने वाला हूँ बीच बीच में आपको दोस्तों, जैसे ही धाराएं कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद एमसीक्यूज, वो भी प्रीवियस ईयर, एकदम निःशुल्क है दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट तक पहुंच सके, जो स्टूडेंट पाँच दस हज़ार रुपये फीस नहीं भर पा रहे हैं, क्योंकि आपको पता है मार्केट में इस अधिनियम को पढ़ाने की फीस इतनी ज़्यादा है कि बच्चे अफोर्ड ही नहीं कर पा रहे हैं। मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, बड़ी बड़ी कोचिंग जो होती है दोस्तों वो भी चार चार पाँच पाँच हज़ार रुपये ले रही है। अब आप सोचो इसमें पढ़ना क्या है दोस्तों, कुछ नहीं है, सत्तर अस्सी पेज का पूरा अधिनियम है अगर अपन इसको शॉर्ट नोट्स के रूप में तैयार करें तो, ठीक है। योजनाएं आप अपने आप पढ़ सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है इसके अंतर्गत। इसके अलावा दोस्तों राजस्थान जी के आपको पढ़ना ही होगा, कोई भी भर्ती हो उसके लिए, तो ज़्यादा इसका टेंशन नहीं लेना है, हम आपके साथ हैं बिल्कुल, रोजाना आपको यहाँ पर कंप्लीट तैयारी करवाएंगे। टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ जाना दोस्तों, यहाँ पर अपना टेलीग्राम चैनल है और कई जगह हमारे नोट्स भी शेयर किए जा रहे हैं जो हमने पेड नोट्स रखे हैं वो, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता, जो पढ़ रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उन पर कार्रवाई भी हो सकती है क्योंकि कॉपीराइट अधिनियम हमने उसमें दे रखा है। ये हमारे ई नोट्स, इनका मालिकाना हक हमारा ही है केवल, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में, थैंक यू, धन्यवाद।